नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त अभी शेक शर्मा फिर से लेकर आ गया हूँ एक नए आई पीयो की निउस जिसका नामनें दोस्तों जियाँ दोस्तों मैं आपको कमपनी के बारे में डीटेल बता दूँ तो उससे पहले मैं बताना चाहोंगा दोस्तों 9th of September को यह जो IPO है वो दोस्तों launch होने वाला है और यदि हम बात करें दोस्तों company की IPO की तो 6500 करोड रुपीज का यह बड़ा IPO दोस्तों मैं बता दूँ आपको यदि आपने किसी भी IPO में अभी तक invest नहीं किया दोस्तों तो यह एक बहुत अच्छा बोगा है दोस्तों यह company manufacture करती है injectables और दोस्तों मैं यदि बात करो उनकी manufacturing unit की तो अच्छी खासी इनकी manufacturing unit है दोस्तों around 7 unit हैं दोस्तों इनकी manufacturing unit यदि हम बात करनें दोस्तों इनके production unit की तो around 22 production unit हैं इनकी कि आने वाले दुनों में जो इनकी sales growth है दोस्तों बहुत ही बहतर होने वाली है यदि दोस्तों हम बात करें company की strength की तो mainly जो इस company की strength है दोस्तों वो है injectables यहां दोस्तों market में injectables को लेकर यह top manufacturer है दोस्तों तो यह बहुत ही अच्छी बात हो जाती है यदि हम बात करें दोस्तों company के business model की तो यह company B2B और B2C दोनों में ही काम करता है दोस्तों इसकी manufacturing team की बात करें दोस्तों तो बहुत ही अच्छी team है दोस्तों managerial team भी इसकी बहुत अच्छी है तो दोस्तों एक सवाल आयाता है कि यदि सारी चीज़ें अच्छी है तो यह fund raise क्यों कर रही है जो की बहुत अच्छा सवाल है दोस्तों दरसल दोस्तों company ने बता है कि इनका fund raise करने का जो purpose है वो है दोस्तों working capital बढ़ाना जी है इन्होंनों बता है दोस्तों कि अपना working capital बढ़ा रहे हैं इसलिए उन्होंनों fund raise किया है दोस्तों दरसल ये new machinery और new plant लगाने के लिए सोच रहे हैं इसलिए दोस्तों इन्होंने fund raise किया है तो दोस्तों वैसे भी आपको पता है हो कि आने वाले 2-3 साल pharma sector के लिए बहुत ही अच्छे है तो बिना time waste कि हमें इसकी further details आपको देता हूँ दोस्तों ये देखिए यदि हम IPO date की बात करें तो 9th of November से लेकर 11th November तक ये IPO आप ले सकते हैं और देखिए दोस्तों यदि हम बात करें इसकी face value की तो 1 रुपे equity share इसकी face value दोस्तों और IPO का price है दोस्तों 4090 से लेकर 1500 रुपे तक का इसका price है दोस्तों market lot है दोस्तों एक lot में around 10 shares आ जाते हैं तो यदि हम total बात के लिए दोस्तों एक lot यदि आप लेते हैं तो around 15,000 रुपीस का आपको पढ़ जाएगा तो दोस्तों यही बताने के लिए मैंने ये वीडियो बनायती कि एक अच्छा IPO है दोस्तों फिर भी आप खुद से भी research कर सकते हैं इसके बारे में तब ही आप इसमें invest करें तो यही बताने के लिए मैंने दोस्तों आपको वीडियो बनायती यदि वीडियो आपको पसंद तो प्लीज लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें और इसी प्रकार की वीडियो हम लाते रहेंगे अब के लिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद